और वहीं Kota पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए करीब 45 से भी अधिक ट्रकों को अवैध बजरी ले जाते हुए पकड़ा है। शहर पुलिस के अधीक्षक दीपक भार्गव के निर्देश पर पुलिस अधीक्षक राजेश मील के नेतृत्व में इस कार्रवाई को अंजाम दिया गया। Kota के 10 से अधिक थानों की पुलिस ने बजरी से भरे वाहनों को पकड़ा। इन ट्रकों को हाईवे और Kota शहर में प्रवेश के दौरान पुलिस ने पकड़ा है। सबसे बड़ी बात यह रही कि पकड़े गए सभी ट्रक और ट्रोलों में एक एक पर भी नंबर तक मौजूद नहीं था। पुलिस का कहना है कि पकड़े गए ट्रक वालों की संख्या करीब 45 से अधिक हो सकती है। पुलिस ने अवैध बजरी भरकर ले जाते इन ट्रकों को पकड़ा है। उनके अधिकांश चालक और खलासी मौके से फरार हो गए। ऐसे में कुछ वाहन अभी भी हाईवे पर खड़े हैं। उनको पकड़ने के लिए पुलिस अब मशक्कत कर रही है। वहीं पुलिस ने जिन चालकों को हिरासत में लिया, अब उनसे लगातार पूछताछ भी की जा रही है।
ये लगभग 32 ट्रक हैं जो पुलिस द्वारा जब्त किए गए हैं और हमें सूचना पर यहाँ बुलाया गया है। ये ओवरलोड हैं, सभी में अवैध बजरी भरी है। हाँ, उमेद सिंह स्टेडियम खड़े होने की सूचना मिली है और ये Kota की तरफ आ रहे थे, बस इतना पता है। और हाईवे से पकड़े गए हैं। 10 चक्का गाड़ी सबका अलग अलग है, सो ये 29-30 टन ओवरलोड होता है 10 चक्का। ट्रोला है वो 40 टन तक भी ओवरलोड होता है, तो इन पे पेनल्टी काफ़ी भारी बनती है। किसी भी गाड़ी पे नंबर प्लेट नहीं है, हमने चेसिस से इनके चालान बनाए हैं, चेसिस नंबर लिए गए हैं सभी के और सभी के चेसिस।